केजरिवाल कुछ देन के लिए जेल से बाहर के आए केजरिवाल की पार्टी और इंडी गडवंदन ने मौल पूरा इसा बना दिया जैसे केजरिवाल बाहर आ गए तो पता नहीं क्या बाजी पलट दे कोई कह रहा है कि इंडी गडवंदन में जान आ गई इसका मतलब मान रहे हो अभी तक जान नहीं थी कोई कह रहा है कि अब तो चुना भी पलट जाएगा तो मान रहे हो कि अभी तक नहीं पलटा हुआ था वो जो narrative बेचा जा रहा था कि मोदी तो गए हो इसका मतलब वो स्थिती नहीं थी क्योंकि अभी आप कह रहे हो कि अब केजरिवाल आ गए तो आप पल्टेगा तो इसका मतलब अभी तक तो नहीं पल्टा था ना कोई नरिंदर मूदी को कोश रहा है कोई कह रहा है कि ताना शाही का काल केजरिवाल लेकिन केजरिवाल के नाम पर जो लोग माहल बना रहे हैं वो शायद ये चाहते हैं कि आप भूल जाए कि केजरिवाल आज भी वही केजरिवाल हैं जिनने शराब गोटाले के मामले में ED, Mastermind और Kingpin बता चुकी है निचली अदालत और हाई कोट उनकी गिरफतारी को सही बता चुकी है और सुप्रीम कोट में अभी उनकी गिरफतारी सही थी या नहीं इस पर फैसला आया नहीं है यानि अब भी केजरिवाल का स्टेटस हुआ ही है कि शराब गोटाले में उन पर गंबीर आरोप हैं जिसकी वज़े से वो 50 दिन जेल में काट कर आए यानि मोहल बनाने वाले चाहते हैं कि आप ये सारे फैक्ट्स भूल जाएं और सिर्फ उनके नेरेटिव पर विश्वास करें केजरिवाल के लोग और आम आदमी पार्टी के नेता केजरिवाल की रिहाई पर बाते ऐसी ऐसी कर रहे हैं जैसे केजरिवाल को मिली इत्तू सी बेल से कोई बहुत बड़ी क्रांती हो गई है आम आदमी पार्टी के नेता क्या क्या रहे हैं भाई सुनिए जरा tell कह रहे हैं सत्य परेशान हो सकता है पराजित नहीं ऐसा लग रहा है मैंने का ना ऑईसा लग रहा है जिसे केस ही खतम हो गया इनने से लोगतंतर बचाने सुप्रीम कोर्ट सामने आया लोगतंतर बचाने अभी वो बताएगा सुप्रीम कोट की भईया गिरफतारी सही थी या नहीं और इन पर जो आरोप लगें उनका क्या तानशाही के खिलाफ उम्मीद की किरण है केजरिवाल अब देश केजरिवाल का कमाल देखेगा यानि एक तरह से फिर ये माहल बना दिया गया कि राहूल गांदी, ममता बेनर जी, लेफ्ट वगएरा वगएरा सारी पार्टिया सब थंडा मामला था अब यहां से चुनाव शुरू हुआ क्योंकि केजरिवाल आ गया यानि आमादमी पार्टि ऐसा माहल बना रही है जैसे केजरिवाल को सुप्रीम कोट ने मानो निर्दोश करार दिया आमादमी पार्टि को सुनिये, फिर बताता हूं कि केजरिवाल को मिली राहत पर क्या चुनाव का माहल बदलेगा या नहीं बदलेगा आज मानिय सर्वोच नयायले का एतिहासिक फैसला आया चुनाओं के प्रचार के लिए अंतरिम जमानत की राहत अर्विंद केजरिवाल को देना एक बहुत ही स्वागत योग की फैसला है हम सब लोग इसका स्वागत करते हैं और अब पूरे देश में एक सकारात्मक मातावण बनेगा जो अन्याय, अत्याचार और ताना साही है देश के प्रधान मंत्री और भारती जन्ता पार्टी की उसका अंत होगा अब देश केजरिवाल का तमाल देखेगा अर्विन केजरिवाल को बेल मिलने की खबर जैसे ही बाहर आई सीएम हाउस में उनके स्वागत की खास तैयारियां शुरू हो आटो में भर भर कर फूल लाए गए ये देखिए, आटो में भर कर फूल लाए गए पूरे CM हाउस को फूलों से सजाने की तयारी शुरू कर दी गई केजरिवाल पर फूलों की बारिश की वेवस्ता भी की गई यह आएंगे सर तो कैसे फूल बरसाने यह देखिए फूल बरसाने वाली मशीन लगाए गई भगाईदा ब्लोर लगाए गया जैसे फिल्मों में आप नहीं देखते है कि कोई शॉट होता है उसमें मानली जे कोई आ रहा है तो उसमें फूल बरसाने के लिए वहाँ ब्लोर लगाया गया अब फूल उडाने की प्रैक्टिस भी हुई कि मानली जे उस वक्त आया नहीं चला तब पूरी प्रैक्टिस हुई है कि केजरिवाल आएंगे तो कैसे घन घन फूल बरसाना है उन पर वहीं सीम हाउस के बाहर आतिश बाजी भी हुई आम आदमी पार्टी के कारेकरता हुने जम कर पठा के छुट तियार के बाहर भी जश्न का मौल देखने को मिला बेल के खबर मिलते ही सेकडो कारेकरता जेल के बाहर पहुचे और एक दूसरे को मिठाई भी खिलो तियार से लेकर सीम हाउस और आम आदमी पार्टी के दफ्तर तक जश्न की तैयारियां दिखी और जब केजरिवाल सीम आबास पहुचे तो संजे सिंग ने माला पहना कर केजरिवाल का स्वागत है और संजे सिंग तो इतने जोश में थे कि केजरिवाल गोदी में और आ attached कि अर्विन केजरिवाल जेल से रहीं बलकि कोई जंग या चुनाब जीत कर आ रहे हों आम आदमी पार्टी के नेता भी इसे ऐसे ही प्रोजेक्ट कर रहे हैं आम आदमी पार्टी के नेताओं को एक बार सुनिए उसके बाद सुनाओंगा केजरिवाल की जमानत पर विपक्ष के नेताओं को क्या रियक्शन आया है। आया लोकतंत्र को बचाने के लिए सम्मिधान को बचाने के लिए और जब जब इस देश में लोकतंत्र और सम्मिधान खत्रे में रहा है सुप्रीम कोर्ट सामने आया है। लड़ाई चल रही है संबिधान और लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई चल रही है अरविंद केजरिवाल जी के बाहर आने से लड़ाई और मजबूत होगी उदर इंडी गड़बंदन वाले तो अलगी लेवल पर हैं केजरिवाल को बेल मिलने पर वो इतने जोश में हैं जैसे लग रहा है कि केजरिवाल के प्रचार से ही इंडी गड़बंदन की सरकार बन जाएगी शरत पबार ने लिखा कि वो केजरिवाल को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिलने के फैसले का स्वागत करते हैं इंडिया लोकतंतर की रक्षा के लिए थतपर रहेगा पश्चिम बंगाल की सीम ममतब एनरजी ने लिखा कि केजरिवाल को अंतरिम जमानत मिलने से वो बहुत खुश है चुनाप के मद्दे नजर इससे काफी मदद मिलेगी जारकन के पूर मुख्यमंतरी एहमन सुरेन की तरफ से सोशल मीडिया पर लिखा गया कि तानाशाही ताकतों को ये दिखाना है कि देश बाबा साब डॉक्टर भीमराव अंबेटकर जी के समिदान के अनुसार चलेगा आज अंतरिम बेल मिलने पर दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल जी को बदाई समाजवादी पार्टी के अध्याक्ष अखिलेश यादब ने लिखा कि दिल्ली के लोगप्रिय मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल जी की जमानत सत्त की एक और जीत है इंडी गड़बंदन की शक्ती और एक जुटता बीजेपी के दुखदर्द देने वाले राद से भारत की जनता को मुक्ती दिल्वाने जा रही यानि सबने मिलकर महौल वही बनाया हुआ है कि अब जो है वो खेला हो बेगा केजरिवाल को अंतरिम जमानत मिलने पर वो कॉंग्रेस भी खुशी से उचल रही है जो पंजाब में आमानी पार्टी के खिलाव चुनाव लड़ रही है वो कॉंग्रेस भी खुश है सुनिए कॉंग्रेस के नेता क्या कह रहे हैं फिर बताता हूँ कि केजरिवाल की जमानत पर रागव चड़ा क्या कह रहे हैं मानी सरवोच नियायले द्वारा जो राहत आज श्री अर्विंद केजरिवाल को मिली हम उसका स्वागत करते हैं और उमीद करते हैं कि चार जून के पश्चात प्रधान मंतरी मोदी जो की तब तक बूदपूर प्रधान मंतरी हो जाएंगे उन्हें समय मिलेगा कि वो सावर मंतर आश्रम में बैठ कर और थोड़ी आत्मचिंतन करें कि इस तरहें की राधनिती को करते हैं हम साथ में यह भी उम्मीद करते हैं कि चार खंट के पूर मुख्यमंतरी श्रीहेंद सोरेन को भी शीग रतिशीग न्याय मिले ये सारे लोग बयान तो ऐसे दे रहे हैं जैसे कोट ने अपने ओर्डर में लिख दिया हो रागव चड़ा की गैर मौझूद की को लेकर लगातार सवाल उठा है रागव चड़ा आम आदमी पार्टी के सांसद हैं और केजरिवाल के वरोसे मन भी माने जाते हैं इन केजरिवाल की गरफतारी के बाद से आम आदमी पार्टी के विरोध प्रदर्शन से रागव चड़ा गायब थे बताया गया कि रागव चड़ा अपनी आँखों के इलाज के लिए लंदन गए है अब केजरिवाल को जमानत मिली तो रागव चड़ा ने सोशल मीडिया पर लिखा कि हर देशवासी की आखे खुशी से नम हैं उनके भाई उनके बेटे अरविंद केजरिवाल जिल से बाहर आने वाले हैं लोगतंतर की रक्षा करने के लिए माननिय सुप्रीम कोड का दिल की गहराईयों से आभाद यानि एक और ट्वीट रागव चड़ा का आया भले वो आए हो या ना आया इसके लावा उद्दव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे ने लिखा किताना शाही सरकार के खिलाव केजरिवाल को इंसाफ मिलना बड़ी रहात की बात है हवा बदल रही है केजरिवाल सच बोलते हैं और यही बीजेपी को पसंद नहीं है हम मिलकर भारत के सम्मिदान और लोगतंतर को बचाएं यानि केजरिवाल के नाम पर पूरा इंडी गड़बंदन जूम रहा है लेकिन इस खुशी में कोई ये न भूले कि केजरिवाल को सुप्रीम कोट ने मात्र 23 दिन के लिए छोड़ा है और इन 23 दिनों में टर्म एंड कंडिशन्स भी लगाई गई है अब जरा सुनिए कि क्या टर्म्स एंड कंडिशन्स जो है जैसे नहीं होता है वो आप देखते हैं कि टर्म्स एंड कंडिशन्स अपलाई तो ये टर्म्स एंड कंडिशन्स इनके बेल पर भी है सुनिए कोट ने क्या बोलकर जमानत दिया अंतरिम जमानत कोट ने काया कि उनके CM दफ्तर जाने पर रोक रहेगी यानि अर्विन केज रिवाल जो है वो मुख्य मंत्री के दफ्तर नहीं जा सकते दिल्ली सचिवाले जाने पर रोक रहेगी यानि वो सचिवाले जाकर काम भी नहीं कर सकते कोट ने ये भी का कि वो किसी फाइल पर साइन नहीं करेंगे लेकिन अगर उनके साइन के बिना किसी फाइल के LG के पास जाने में रुकावट आएगी तब वो साइन कर सकते हैं उनको चुरिंदा फाइल्स को कोट ने ये भी शर्त रखी है कि वो केस में अपने रोल पर कोई बात नहीं करेंगे और अर्विन केजरिवाल केस के किसी गवा से भी बात नहीं करेंगे साथी कोट ने ये भी कहा कि वो केस से जुड़ी हुई कोई फाइल भी नहीं देखेंगे यानि इतनी शर्ते रखी गई हैं कोट की तरफ से 23 दिनों के बाद यानि 2 जून को अर्विन केजरिवाल को सरिंडर करना होगा और वो फिर से तिहार पहुंच जाए यानि ऐसा नहीं है कि वो छूट गए हैं उनको वापस उसी तिहार जेल में रिपोर्ट करना है कोट ने अपने फैसले में जो सबसे एहम बात लिखी है अब जरा उसको सुनी किस कोट ने लिखा है कि इस अंतरिम जमानत को बहुत ध्यान से सुनीए इस अंतरिम जमानत को केस के मेरिट और क्रिमनल अपील से जोड़ कर नहीं देखा जाएगा यानि जो लोग ये महौल बना रहे हैं कि सुप्रिम कोट से न्याय मिल गया भाईया ये अंतरिम जमानत चुना प्रचार के लिए मिली है इसका मतलम नहीं कि कोट ने कह दिया केजरिवाल जो है वो पाक साफ है कोट ने कहा कि इसको केज के मेरिट से जोड़कर नहीं देखा जाएगा यानि अंतरिम जमानत मिलने से ये नहीं कहा जा सकता कि मामले में दम है या नहीं केजरिवाल को गलत फसाया गया या उनकी गिरफतारी गलत कोट ने साफ साफ लिख दिया क्योंकि शायद उनको भी पता होगा बाहर यही सब होगा कि भाईया होगे आप तो केजरिवाल आ गए तो कोट ने लिख दिया कि भाईया इसका केस के मेरिट से कोई लेना देना नहीं इसके लावा केजरिवाल को अंतरिम जमाना देते वे सुप्रीम कोट ने और क्या कहा है वो भी आपको बताता हूँ सुप्रीम कोट ने कहा कि E.D. ने सही कहा कि 9 समन बेजे जाने के बाद भी केजरिवाल E.D. के सामने पेश नहीं हुए जिसमें से पहला समन अक्टूबर 2020 में जारी हुआ था समन पर पेश नहीं होना एक नेगेटिव फैक्टर है इसमें कोई शक नहीं कि केजरिवाल पर गंबीर आरोप लगे हुए ये सुप्रीम कोट कह रहा है कोट ने कहा कि इस समय बहस पूरी करना और फैसला सुनाना संभव नहीं है देश में इस समय लोगसबा चुनाव चल रहा है और याचिका करता को निचली अदारत से जबानत लेने के लिए कहना सही नहीं होगा केजरिवाल जेल से बाहर आकर प्रचार करेंगे तो इंडी गडबंदन की दो खाली कुरसियों में एक कुरसी भर भी जाएगी अब तक इंडी गडबंदन जहां जहां जॉइंट रैली करता था वहाँ दो खाली कुरसी रख देता था अरभीन केजरिवाल और हेमन सुरेन की अब इस पर केजरिवाल बैट जाएंगे हेमन सुरेन भी लगता है जल्दी बैट जाएंगे क्यों कह रहा हूँ आगे बताओंगा इन खाली कुरसियों को दिखा कर केजरिवाल की पत्नी और हेमन सुरेन की पत्नी दोनों रैलियों में जाती थी केजरिवाल की तरह हेमन सुरेन को भी इडीने अरेस्ट किया हुआ है केजरिवाल तो फिलाल के लिए छूट गए लेकिन हेमन सुरेन अभी भी जेल में है और अब केजरिवाल के छूटने के बाद उन्हें भी उम्मीद होगी कि केजरिवाल की तरह उन्हें भी रात मिल जाएगी मैं वो भी कहेंगे कि मैं भी नेता हूँ मुझे भी प्रचार करना है आज केजरिवाल पर सुप्रीम कोट के ओर्डर के बाद सवाल हेमन सुरेन के मामले में भी उठा कि क्या हेमन सुरेन को केजरिवाल की तरह चुनाव प्रचार के लिए कुछ दिन की बेल मिल सकती है हेमन सुरेन ने सुप्रीम कोट में याचिका लगाई थी इस पर 29 अपरेल को सुप्रीम कोट ने नोटिस जारी कर दिया था और उसके बाद 3 मई को हाई कोट ने अपना फैसला सुना दिया और गिरफतारी को वैद बता दिया अब सुप्रीम कोट ने काया कि हाई कोट अपना फैसला सुना चुका है इसलिए सुप्रीम कोट में हिमन जब देने के लिए और टाइम मांगेगी जिससे रहात मिलने में और देरी हो सकती है। पहले चरण की वोटिंग 13 मईज को 13 मईज से शुरू हो रही है। अंतरिम जमानत देने के सुप्रीम कोर्ट के तर्क से वो पूरी तरह ऐस सहमत है। क्योंकि चुनाव प्रचार के लिए एक जून तक जमानत दी गई है। और ये एक खतरनाक मिसाल कायम करेगा। वो कह रहे हैं कि अब कोई भी विचारा धीन के दी चुनाव के लिए अंतरिम जमानत का दावा करेगा। करेगा।